हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Pratham Upchar में। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मेरे बेल आइकॉन बटन को दबाएं ताकि आपको मेरा आने वाला वीडियो सबसे पहले मिले। दोस्तों, हमारे घर में छोटे-छोटे बच्चे होते हैं और उनको किसी की नज़र लग जाती है, तब बच्चे बीमार पड़ जाते हैं और उन पर दवाइयों का असर भी नहीं होता है और बच्चों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बता रही हूँ जो कि नज़र दोष को तुरंत ठीक कर देंगे और बच्चे को बहुत जल्दी ठीक कर देंगे। तो आइए जानते हैं वे उपाय क्या हैं। दोस्तों, अगर आपके बच्चे को नज़र लग गई है तो आपको करना यह है कि रविवार या मंगलवार के दिन एक लौंग उसके ऊपर से उतार कर फेंक देनी है। जी हाँ दोस्तों, बस एक लौंग को आपको रविवार और मंगलवार के दिन बच्चे के ऊपर से उतार कर फेंक देनी है। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपके बिगड़े काम बन जाएं तो आपको एक नींबू पे चार लौंग गाड़ देना है और ओम श्री हनुमते नमः का मंत्र का जाप करना है और आप अपने काम के लिए निकल जाइए और उस नींबू को अपने साथ ले जाइए। बहुत जल्द आपका काम सिद्ध हो जाएगा और आपका बिगड़ा काम बहुत आसानी से हो जाएगा। दोस्तों, जब आप सुबह आरती करते हैं तो उस समय अपने दीपक में दो लौंग डाल लें और उससे आप अपने घर की आरती करें। या फिर एक काम और कर सकते हैं कि कपूर में दो फूल वाले लौंग डाल दें और उससे आप आरती करें। उससे आपके सारे काम बहुत आसानी से बिना बाधा के हो जाएंगे और आप जो मन में सोच रहे हैं वो मनोकामना भी पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, जब आप अपने घर से किसी ज़रूरी काम के लिए निकल रहे हैं तो आप एक लौंग और एक सुपारी को अपने साथ रख लीजिए। लौंग को चूसना है और सुपारी को अपनी जेब में रख लेना है। आपका काम हो जाए तो सुपारी को आकर अपने मंदिर में वापस विराजमान कर दीजिए। इससे आपके काम सिद्ध हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं आपको धन लाभ हो तो इसके लिए कच्ची धानी के तेल के दीपक में लौंग डालकर आपको हनुमान जी की आरती करनी है। इससे आपकी जो परेशानी होगी वो दूर हो जाएगी और आपको धन की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आप अपने शत्रुओं से परेशान हैं तो आपको सात बार बजरंग बाण का पाठ करना है और हनुमान जी को लड्डू अर्पित करने हैं। उसके बाद आप पांच लौंग लीजिए और उसे कपूर के साथ जला दीजिए और जो आपकी राख बचेगी उससे तिलक लगाकर घर से निकलिए। आपके शत्रुओं का बहुत जल्द नाश हो जाएगा।
दोस्तों, अगर आप शांति चाहते हैं या आपके घर में बहुत कलह या परेशानी है और आप उससे बाधा से मुक्त होना चाहते हैं तो आपको करना ये है कि एक फूल वाली लौंग और एक कपूर की टिक्की को साथ में जला दें और जली हुई लौंग को मुंह में रखकर श्री कृष्ण भगवान का ध्यान करना है। इससे आपका मन भी शांत होगा और आपके जो कलह हैं वो भी खत्म हो जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।